दोस्तों आज की कहानी है बहू मैं तुम्हारी बहुओं के हाथों का खाना नहीं खाऊंगी। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। विमला जी की दो बहुएं थी, सीमा और रीमा। दोनों सासू माँ की आज्ञाकारी बहुएं थी। एक आवाज तक नहीं निकलती, जैसा विमला जी कहती वैसे ही करती। विमला जी के पति मोहन जी भी कुछ नहीं बोलते उनके बीच में। सुबह से विमला जी की हुक्म की तामील होती थी। किसी की मजाल जो उनके बोले शब्दों को बदल दे। दिन भर बहुओं को कठपुतली की तरह नचाती रहती, कभी ये काम कर लो, कभी वो काम कर लो। दिन से रात तक दोनों बहुएं चक्री की तरह पीसती रहती। आज मिर्ची सूखने डाली कि नहीं तो आज खाने में कुछ स्वादिष्ट भोजन बनाओ। इसी तरह की अलग अलग फरमाइशें। बिना विमला जी की मर्जी के ये दोनों घर से बाहर कदम तक नहीं रखते। विमला जी के पति देव हो या उनके सुपुत्र, कोई विमला जी के बातों की अवहेलना नहीं करते। सीमा और रीमा हमेशा एक दूसरे का दर्द समझती थी, इसलिए एक दूसरे के कामों को बांट लेती थी ताकि सब समय पर खत्म भी हो जाए और घर में शांति भी रहे। एक दिन अचानक विमला जी की सासू माँ निम्मो देवी अपनी बीमारी का इलाज करवाने गांव से शहर विमला जी के पास आ जाती हैं। अम्मा जी को यूं अचानक देखकर विमला जी घबरा जाती हैं। अपना लंबा घूंघट निकल उनके पास जाती हैं, पैर छूकर प्रणाम करती हैं और जल्दी से भागकर पानी लाती हैं। विमला जी अपनी दोनों बहुओं को भी आवाज लगाती हैं, ओ सीमा और रीमा, जल्दी से अम्मा जी के लिए चाय नाश्ता लेकर आ, लाती हूँ माँ जी, सीमा ने कहा। कुछ देर में दोनों बहुएं चाय नाश्ता लेकर आती हैं। मेज पर चाय नाश्ता रख कर सीमा और रीमा दादी सा को प्रणाम करती हैं। सदा सुहागन रह, खूब खुश रह मेरी सोरियां दादी जी। दोनों बहुओं को अपना आशीष देती हैं। सीमा ने मेज पर रखे चाय का कप और नाश्ता दादी सा की तरफ बढ़ती हैं, पर दादी सा साफ साफ मना कर देती हैं, नहीं चाहिए तेरे हाथों की चाय, मुझको ले जा इसे। मन्ने तो अपनी बहू के हाथों की चाय ही चाहिए, थारी सासू माँ पिलाएगी तभी मैं पीऊंगी। विमला जी अम्मा जी का इशारा समझ चुकी थी। वो झट से उठकर रसोई में चली गई चाय बनाने। झटपट चाय बनाकर विमला जी लाकर निम्मो जी को देती हैं, ये लीजिए अम्मा जी मेरे हाथों की चाय। चाय पीकर निम्मो जी बहुत खुश होती हैं और विमला जी को कहती हैं, ए बहू सुन, जब तक मैं इस घर में हूँ तू ही मेरा खाना पीना बनाएगी, जो न बनाई तो मैं खाना नहीं खाऊंगी। विमला जी सुनकर परेशान हो गई, मन ही मन बोलने लगी, अरे इतने साल हो गए खाना बनाए, अब कैसे फिर से बनाऊंगी। ये अम्मा जी भी ना पीछे ही पड़ जाती हैं, अब भला इनको कौन समझाए। जैसे तैसे विमला जी रोज अम्मा जी का खाना पानी तैयार करती। ऐसा लग रहा था जैसे बहू नहीं कोई कठपुतली हो।
अम्मा जी ने तो नाक में दम कर रखा है। ऊपर से हर रोज खाने में भी अम्मा जी की अलग अलग फरमाइशें थी जिन्हें विमला जी को पूरा करना पड़ता था। कभी अम्मा जी के पैरों में तेल मालिश करो तो कभी दवा पानी में लगो। कभी कभी तो गुस्से में बड़बड़ाती रहती विमला जी। कभी कभी अपना सारा गुस्सा दोनों बहुओं पर चिल्ला चिल्ला कर निकलती रहती थी। विमला जी की हालत देखकर सीमा और रीमा बड़े मजे लेती और एक दूसरे से कहती, अब माँ जी को समझ आ रहा होगा कि हमें भी कष्ट होता है उनकी आदतों से, वो भी तो हमें ऐसे ही दिन भर कठपुतली की तरह नचाती रहती हैं। अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे, थोड़ा भी दया माया नहीं आता था उनको। अब झेलो सासू माँ आप भी और दोनों बहुएं एक दूसरे को देखकर मुस्कुराने लगती हैं। बीस दिनों तक लगातार विमला जी अम्मा जी की आव भगत में लगी रही। फिर एक दिन अम्मा जी का पैर दबाते दबाते विमला जी ने पूछ ही दिया, अम्मा जी पहले तो आप ऐसी ना थी, पर अब के हो गया आपको। अब हमारी भी उम्र हो गई, भाग दौड़ नहीं होती मुझसे, फिर आप हमसे ही सारा काम करवाते हो। आवाज में गुस्सा भर कर अम्मा जी कहती हैं, तो तेरे से न कराऊं तो फिर किससे करवाऊं? तू बोल, तू जैसे थकती है काम करके वैसे ही तेरी बहुएं भी तो थक जाती होगी। ऊपर से तू अपनी मर्जी उन पर थोपती है सो अलग। अरे बावरी।
वो तुम्हारी बहुएं हैं, कोई कठपुतली नहीं जो तुम्हारे इशारों पर नाचती फिरती रहेगी। अब तुझे समझ आया बहुओं की पीड़ा। विमला जी कहती हैं, समझ गई अम्मा जी, मैं भूल गई थी कि मैं भी एक बहू हूँ और सास की जिम्मेदारी बहुओं से कहीं ज़्यादा होती है। मुझे माफ कर दीजिए अम्मा जी। अरे मुझसे नहीं, अपनी बहुओं से माफी मांग और वादा कर, उन दोनों को ज़्यादा परेशान नहीं करेगी। अम्मा जी सीमा और रीमा को आवाज़ लगाती हैं और कहती हैं, आज से तुम दोनों ही मेरा खाना पीना बनाओ। तेरी सासू माँ को अब अक्ल आ गई है। तो दोस्तों, हमारी ये कहानी यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को like करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।